Hello everyone and welcome again in Economics Online Class YouTube channel. आज के वीडियो में हम हरियाणा बोर्ड कक्षा 12 अर्थशास्त्र के फाइनल एग्जाम सेट सी के सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो है वो शुरू करते हैं। हमारा पहला सवाल है, उत्पादन संभावना वक्र का ढाल होता है। ऑप्शन ए मूल बिंदु ओ की तरफ उन्नतोदर, मूल बिंदु ओ की तरफ नतोदर, एक सीधी रेखा या इनमें से कोई नहीं। तो हमारे अर्थशास्त्र में ये दो वक्र होते हैं जिनके बारे में एक सवाल पेपर में अक्सर आया जाता है। एक है हमारा उत्पादन संभावना वक्र और दूसरा होता है हमारा आईसी कर्व या तटस्थता वक्र। तो इन दोनों वक्रों में से एक उन्नतोदर होता है, एक नतोदर होता है। तो इसकी पहचान के लिए आज मैं आपको एक सूत्र बता रहा हूँ। उत्पादन के लास्ट में है न, तो ये उत्पादन संभावना वक्र है वो नतोदर होता है और जो आईसी कर्व है वो उन्नतोदर होता है। तो ये आशा अब आपको ये आसानी से याद रह जाएगा, यानी उत्पादन के न से और न से नतोदर, तो उत्पादन संभावना वक्र है वो नतोदर होता है। Slope of production possibility curve, PPC curve का जो स्लोप है वो convex to point of origin या concave to point of origin. तो करेक्ट आंसर इसका है B, concave to point of origin या मूल बिंदु की ओर नतोदर। इंग्लिश में अगर इसको याद करना है तो पीपीसी, इसमें डबल पी है, इसी तरह कनकेव में डबल सी है। तो ये याद रखने का मेरा अपना तरीका है, इससे आप भी आसानी से याद रख पाएंगे। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन टू है एमसीक्यू में, साधन होते हैं मीन्स आर, आसान सवाल है, ऑप्शन ए सीमित, मीन्स आर लिमिटेड. जो साधन है वो सीमित होते हैं, आवश्यकताएं हैं वो असीमित होती हैं। क्वेश्चन थ्री, जब मांग वक्र ओ एक्स के समानांतर होता है तो मांग की लोच क्या होगी? When demand curve is parallel to O X curve, ये हम इसको बनाएंगे, ये ओ एक्स के पैरेलल ऐसे हो तो जो मांग की लोच है, the price elasticity of demand will be, इस आंसर इज अनंत, ऑप्शन डी इनफाइनाइट। तो बिना प्राइस ओ पी रहता है, जबकि जो डिमांड है ओ क्यू भी हो सकती है, बढ़कर ओ क्यू वन भी हो सकती है या घटकर ओ क्यू टू भी हो सकती है। तो ये है हमारा इसका आंसर ऑप्शन डी अनंत।
आगे है पार्ट फोर, पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म तब संतुलन की स्थिति में होती है जब option A M C equals to T R, option B M C equal to M R, option C M C equal to T C या option D A C equals to A R. तो इसका सही जवाब है जहां एम सी और एम आर दोनों को बर, दोनों बराबर हो और एम सी एम आर को नीचे से काटे। ये हमने फर्म के संतुलन की शर्तों वाले टॉपिक में पढ़ा हुआ है। A firm will be equilibrium position in perfect competition. So correct answer is option B, MC equals to MR. पांचवा सवाल है, मुद्रा का प्राथमिक कार्य है विनिमय का माध्यम, स्थगित भुगतानों का मानक, राष्ट्रीय आय का वितरण या उपरोक्त सभी। तो जो प्राथमिक कार्य है वह है ऑप्शन ए विनिमय का माध्यम। प्राइमरी और main function of money is option A medium of exchange. Question six, Bretton Wood व्यवस्था आरंभ हुई, ये सवाल के बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं, ये इंपॉर्टेंट सवाल था। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए 1944, 1944 में। आगे है हमारे ट्रू फॉल्स के सवाल। एक सीधी रेखा के मध्य बिंदु पर मांग की कीमत लोच इकाई से अधिक होती है। तो ये सीधी रेखा मांग वक्र की यदि हम बात करें तो इसके बिल्कुल बीच में है वो इकाई के बराबर होगी, क्योंकि हमें पता है ई बराबर है एल यू, यानी लोअर पार्ट अपॉन में अपर पार्ट। तो बीच में बिल्कुल बिंदु है तो ये दोनों पार्ट बराबर होंगे, तो इसलिए एक मांग की जो इकाई लोच है वो इकाई के बराबर होगी। तो ये है फॉल्स, क्योंकि ये बोला इकाई से अधिक, जबकि मध्य बिंदु पर है मांग की लोच है वो इकाई के बराबर होती है। आगे बढ़ते हैं आठ का, एमसी वक्र एसी वक्र को उसके न्यूनतम बिंदु पर काटता है। MC curve cuts AC curve at its lowest point. तो ये हमारा हो गया एसी कर्व और जो ये हमारा एमसी कर्व इसके न्यूनतम बिंदु से गुजरता है, तो ये स्टेटमेंट हो गया ट्रू। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में वस्तुएं समरूप होती है। In perfect competition market the product is homogeneous, ये जो है हमारा ट्रू है। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार में सम, वस्तुएं समरूप होती है, अर्थात वे रंग, वजन, क्वालिटी में एक दूसरे के बराबर होती है। क्वेश्चन नंबर टेन थोड़ा ध्यान से पढ़ने का है। समष्टि अर्थशास्त्र की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द माइक्रो शब्द से हुई है। The origin of macro economics is derived from the Greek word micros. तो ये फॉल्स है। समष्टि शब्द की उत्पत्ति माइक्रो से नहीं मैक्रो से हुई है।
नाइन का है केंद्रीय बैंक बैंकों का बैंक है, ट्रू है और आसान भी था। आगे है हमारा फिल इन द ब्लैंक्स के बारहवा है ई समी, इस सिंबल को समीशन बोला जाता है, यानी समीशन एम आर बराबर है। यदि हम एम आर को जोड़ते जाएंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा, हमें प्राप्त होगा T R. Summation M R equals to T R, total revenue. राष्ट्रीय आय का अध्ययन डैश अर्थशास्त्र में होता है, तो राष्ट्रीय आय का समष्टि अर्थशास्त्र में अध्ययन होता है। आगे बढ़ते हैं, सीमांत बचत प्रवृत्ति जमा सीमांत उपभोग प्रवृत्ति बराबर है एक के। हमें पता है M P S plus M P C equals to एक, इन दोनों का योग है हमेशा एक आता है। भारत में आम बजट डैश द्वारा पेश किया जाता है। General budget of India is offered by the finance minister, या हिंदी में कहें तो वित्त मंत्री। जैसे हमारे वर्तमान वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन है। आयकर डैश प्रकार का कर है, तो आयकर एक प्रत्यक्ष कर है। Income tax is a direct type of tax. अब यहाँ से हमारे दो दो नंबर के सवाल हैं। अर्थशास्त्र की भौतिक कल्याण संबंधी परिभाषा दे। ये हमारी तीन परिभाषाओं में से एक परिभाषा पेपर में आ ही जाती है। तो भौतिक कल्याण की परिभाषा डॉक्टर मार्शल ने 1890 में प्रकाशित अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स में दी थी। तो ये परिभाषा क्या थी? डॉक्टर मार्शल ने कहा था अर्थशास्त्र जीवन के साधारण व्यवसाय के संबंध में मानव जाति का अध्ययन है। यह व्यक्तिगत और सामाजिक कार्य के उस भाग का अध्ययन करता है जिनका घनिष्ठ संबंध कल्याण प्रदान करने वाले भौतिक पदार्थों की प्राप्ति तथा उनका उपभोग करने से है। आगे बढ़ते हैं। थ्री, तटस्थता वक्र से आपका क्या अभिप्राय है? What do you mean by indifference curve? तो तटस्थता वक्र क्या होता है? तटस्थता वक्र दो वस्तुओं के उन सभी संयोगों को दर्शाता है जिनसे मिलने वाली उपयोगिता के प्रति जो उपभोक्ता है वो तटस्थ होता है, क्योंकि सभी बिंदुओं पर जो उपयोगिता है वो समान होती है। ये हो गया हमारा आईसी कर्व। एक उपभोक्ता इन सभी संयोगों ए बी सी डी इन सभी पर जो मिलने वाली कुल उपयोगिता है वो समान होती है, इसलिए उपभोक्ता इन सब के प्रति उदासीन या तटस्थ होता है, इसलिए इस वक्र का नाम उदासीन वक्र या तटस्थता वक्र है। चौथा है गिफन वस्तुएं क्या होती है। हमें पता है कि जो गिफन वस्तुएं हैं वो मांग के नियम का अपवाद है, इन पर मांग का नियम लागू नहीं होता। तो गिफन वस्तुएं क्या होती हैं? जिनका कीमत प्रभाव धनात्मक अर्थात कीमत बढ़ने से इनकी मांग बढ़ जाती है और कीमत घटने से इनकी मांग घट जाती है, और आय प्रभाव ऋणात्मक होता है, यानी उपभोक्ता की आय घटने से इनकी मांग बढ़ जाती है और उपभोक्ता की आय बढ़ जाए तो इनकी मांग घट जाती है। जबकि जो इससे मिलती जुलती एक कंसेप्ट और है वो है हमारी घटिया वस्तुएं। घटिया वस्तु और गिफन वस्तुओं में डिफरेंस क्या है कि जो घटिया वस्तु होती है उनका कीमत प्रभाव भी ऋणात्मक होता है और आय प्रभाव वो भी ऋणात्मक होता है, जबकि गिफन वस्तुओं का कीमत प्रभाव धनात्मक होता है। पांचवा है, वस्तुओं की समरूपता से आप क्या समझते हैं? ये परफेक्ट कंपटीशन, पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की एक विशेषता है। वस्तुओं की समरूपता से अभिप्राय है कि सभी विक्रेता एक ही प्रकार की वस्तुएं बेचते हैं। वे वस्तुएं रंग, वजन, क्वालिटी, खुशबू, पैकिंग इत्यादि किसी भी रूप में एक दूसरे से अलग नहीं होती, वे एक जैसी होती, इसलिए इसे समरूपता कहा जाता है। इसे इंग्लिश में बोला जाता है होमोजीनियटी। क्वेश्चन छह है, स्टॉक से क्या अभिप्राय है? What is stock? ये हमारा सप्लाई वाली चैप्टर से रिलेटेड कंसेप्ट है। स्टॉक क्या होता है? यह पूर्ति से विस्तृत धारणा है, पूर्ति के मुकाबले में बड़ी धारणा होती है स्टॉक। स्टॉक से अभिप्राय किसी वस्तु की उस कुल मात्रा से है, उस कुल मात्रा से है जो किसी समय में बाजार में विक्रेता के पास मौजूद होती है, यानी उसके गोदाम में बेचने के लिए तैयार है, इस पर कोई भी काम पेंडिंग नहीं है, विक्रेता इसको तुरंत बेच सकता है उस टोटल मात्रा से। और जबकि पूर्ति, पूर्ति स्टॉक का वह भाग जिसे विक्रेता वर्तमान कीमत पर बेचने के लिए तैयार है। तो कहने का मतलब स्टॉक है वो टोटल मात्रा, और उस टोटल मात्रा में से वर्तमान कीमत पर जितनी बेचने के लिए तैयार हो जाए वो कहलाती है पूर्ति। सातवां है, खुली अर्थव्यवस्था क्या होती है? What is open economy? तो खुली अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था होती है जिसका R O W, rest of world, यानी शेष विश्व से आर्थिक संबंध होते हैं, अर्थात ये शेष विश्व के साथ आयात या निर्यात करती है। अगर इसको हम ग्राफिकली दिखाएं तो हमारा एक सेक्टर होता है हाउस होल्ड, एक होता है हमारा प्रोड्यूसर, एक होता है हमारा गवर्नमेंट। अगर किसी अर्थव्यवस्था में केवल तीन ही सेक्टर हैं तो क्या लाएगी? बंद अर्थव्यवस्था। यदि उसमें एक चौथा सेक्टर आर ओ डब्ल्यू भी हो जाए तो हो जाती है खुली अर्थव्यवस्था। आठवां है, से का बाजार नियम क्या है? से जे बी से, ये एक बहुत ही प्रसिद्ध अर्थशास्त्री थे, इन्होंने एक परिभाषा दी थी, इन्होंने एक नियम दिया था से का बाजार नियम। वो क्या है? उनके अनुसार पूर्ति अपनी मांग का निर्माण स्वयं करती है करती है। इस नियम के अनुसार उत्पादन, उत्पादक जितनी भी मात्रा में उत्पादन करेंगे वो बिक ही जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चार चार नंबर वाले कीमत लोच की गणना करें। प्राइस है बढ़कर 10 से 15 हो गया, जबकि मांग है 100 किलोग्राम से घटकर 50 किलोग्राम हो गई। तो इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं। पहला है हमारा ई डी बराबर है मांग में प्रतिशत परिवर्तन बटे कीमत में प्रतिशत परिवर्तन। कीमत है दस रुपये से पंद्रह हो गई, यानी पाँच रुपये दस रुपये पर पाँच रुपये कीमत है वो बढ़ गई, तो कीमत में परिवर्तन हो गया हमारा पचास प्रतिशत। मांग है सौ किलोग्राम से घटकर पचास किलोग्राम हो गई, तो कीम मांग में परिवर्तन हो गया पचास प्रतिशत, तो उत्तर आ गया हमारा एक। तो मांग की लोच है वो इकाई के बराबर। इसको हम दूसरे सूत्र से भी कर सकते हैं। ई डी यानी elasticity of demand equals to minus का निशान पी अपॉन में क्यू इंटू में डेल्टा क्यू अपॉन में डेल्टा पी। तो हमारा पी यानी प्रारंभिक कीमत कितनी है दस, पी वन यानी कि नई कीमत है पंद्रह, डेल्टा पी हो गया हमारा पी वन माइनस में पी, तो पी वन कितना पंद्रह माइनस में दस इक्वल्स टू फाइव। इसी तरह क्यू आरंभिक मात्रा थी हमारी सौ किलोग्राम, क्यू वन यानी कि नई मांग पचास किलोग्राम, तो डेल्टा क्यू आ जाएगा हमारा क्यू वन माइनस में क्यू, तो यानी कि पचास माइनस में सौ माइनस में पचास। तो सूत्र के अनुसार माइनस का निशान पहले पी, पी की वैल्यू है दस बटे क्यू, क्यू की वैल्यू है सौ इंटू में डेल्टा क्यू, डेल्टा क्यू की वैल्यू आ गई हमारी माइनस पचास बटे में डेल्टा पी की वैल्यू आ गई पाँच। तो इसको काट दिया हमने, ये माइनस से माइनस यहाँ कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारा एक। तो मांग की लोच है वो इकाई के बराबर। दोनों ही सूत्र से हमारा जवाब है वो सेम आएगा, इकाई के बराबर। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन दस है, आंतरिक बचतें तथा बाहरी बचतों में अंतर बताइए। तो ये हो गई हमारी आंतरिक बचतें, ये हो गया हमारा बाहरी बचतें। पहले अंतर में हम इनका अर्थ लिख सकते हैं कि आंतरिक बचतें वे बचतें होती हैं कि जो केवल उद्योग की उन फर्मों को प्राप्त होती हैं जो अपने उत्पादन का पैमाना बढ़ाती हैं, जबकि बाहरी बचतें उस उद्योग की सभी फर्मों को प्राप्त होती हैं, चाहे वो अपने उत्पादन का पैमाना बढ़ाएं या न बढ़ाएं। इसके उदाहरण हम लिख सकते हैं, जैसे आंतरिक बचतों के उदाहरण है हमारे तकनीक संबंधी बचतें भी एक बड़ी फर्म है वो तकनीक बढ़िया तकनीक अपना सकती है। प्रबंधकीय बचतें, वित्तीय बचतें, और क्रय संबंधी बचतें, यानी एक बड़ी फर्म है बड़ी मात्रा में क्रय विक्रय कर सकती है। और जोखिम संबंधी बचतें, एक बड़ी फर्म की जोखिम सहने की जो शक्ति वो ज़्यादा होती है। जबकि इसके जो उदाहरण हैं वो है हमारा केंद्रीयकरण की बचतें। जब कोई एक जैसी फर्में एक जगह इकट्ठी हो जाती हैं तो उससे संबंधित जो और भी फर्में वो भी वहाँ जाती है तो उस जगह का नाम हो जाता है, पॉपुलर हो जाता है। जैसे कपड़ों के लिए सूरत है वो काफ़ी फेमस है सूती कपड़ों के लिए, तो इसे बोला जाता है केंद्रीयकरण की बचतें। इसी तरह विकेंद्रीकरण की बचतें और होती है हमारी सूचना संबंधी बचतें। तो इस चार नंबर में हम इतना लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, मांग के स्थिर रहने पर पूर्ति में होने वाली कमी या वृद्धि का संतुलन कीमत पर प्रभाव बताइए। तो मांग है वो है हमारी स्थिर है। यदि मांग स्थिर रहे और पूर्ति बढ़ जाए तो जो हमारी संतुलन कीमत है, संतुलन कीमत है वो घट जाएगी, और यदि पूर्ति घट जाए तो संतुलन कीमत बढ़ जाएगी। इसको हम एक रेखा चित्र के द्वारा प्रकट कर सकते हैं। ये हमारा ओ एक्स अक्ष पर हमारी मात्रा है, ओ वाई अक्ष पर हमारी डिमांड और सप्लाई है। ये हो गया हमारा डी डी डिमांड वक्र और एस एस हो गया हमारा आरंभिक पूर्ति वक्र। ये दोनों एक दूसरे को ई बिंदु पर काटते तो हमारी संतुलन कीमत ओ पी निर्धारित होगी और संतुलन मात्रा है वो ओ क्यू निर्धारित होगी। अब हम बात करते हैं पूर्ति के बढ़ने पर क्या होगा। तो पूर्ति के बढ़ने पर पूर्ति में जो बढ़ोतरी है वो इस तरफ होती है, तो पूर्ति को बढ़ाने के लिए हम एक नया पूर्ति वक्र बना देंगे एस वन एस वन। ये यहाँ ई वन बिंदु पर काट रहे हैं तो इससे क्या होगा, हमारी संतुलन कीमत घटकर ओ पी वन हो जाएगी और संतुलन मात्रा बढ़ बढ़कर ओ क्यू वन हो जाएगी। तो इससे क्या होगा कि जो पूर्ति के बढ़ने पर संतुलन कीमत घट जाती है और संतुलन मात्रा है वो बढ़ जाएगी। अब बात करते हैं पूर्ति के घटने पर। तो पूर्ति में कमी इस तरफ होती है तो हम एक नया पूर्ति वक्र एस टू एस टू बनाते हैं। ये यहाँ ई टू बिंदु पर काटते हैं तो पूर्ति में कमी के कारण संतुलन कीमत बढ़कर ओ पी टू और संतुलन मात्रा घटकर ओ क्यू टू हो जाती है। तो ये थी हमारी मांग के स्थिर रहने पर पूर्ति में होने वाली कमी या वृद्धि का संतुलन कीमत पर प्रभाव।
बारह का है, पूर्ति में वृद्धि के क्या क्या कारण हैं, ऐसे कौन कौन से कारण हैं जिससे पूर्ति में वृद्धि हो सकती है। तो पहला कारण हम लिख सकते हैं तकनीक में वृद्धि, कोई नई तकनीक आ गई जो उतने ही कच्चे माल से ज़्यादा उत्पादन कर सकती है तो पूर्ति बढ़ जाएगी। इसके अलावा जो उत्पादन के जो साधन होते हैं, उत्पादन के साधनों की कीमत घट जाए तो उसी खर्च में उत्पादक ज़्यादा कच्चा माल खरीद कर पूर्ति को बढ़ा सकता है। तीसरा अंतर इसमें हम लिख सकते हैं प्रतियोगी वस्तुओं की कीमतें। यदि प्रतियोगी वस्तुओं की कीमतों में कमी हो जाए तो पूर्ति बढ़ जाएगी। इसी तरह फर्मों की संख्या, बाजार में फर्मों की संख्या बढ़ जाए, नई कंपनियां आ जाएं तो जो उत्पादन की मात्रा बढ़ जाएगी, यानी बाजार में पूर्ति है वो बढ़ जाएगी। इसके अलावा भविष्य में यदि कीमतें कम होने की संभावना है तो भी वर्तमान में पूर्ति है वो बढ़ जाएगी। और इसमें हम लिख सकते हैं यदि सरकार अनुदान में वृद्धि कर दे, सब्सिडी बढ़ा दे तो भी पूर्ति बढ़ जाएगी, या कर में कमी कर दे तो भी पूर्ति बढ़ जाएगी। तेरह का सवाल है, बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद तथा कारक लागत पर सकल घरेलू उत्पाद को बताइए। बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद, सकल ग्रोस घरेलू domestic product at market price, और दूसरा है हमारा कारक लागत पर सकल घरेलू उत्पाद, किस पर? कारक लागत पर, फैक्टर कॉस्ट पर। तो जीडीपी मार्केट प्राइस, बाजार कीमत पर क्या होती है कि एक लेखा वर्ष में एक देश की घरेलू सीमा, क्योंकि हम डोमेस्टिक की बात कर रहे हैं तो घरेलू सीमा में उत्पा-, सभी उत्पादकों द्वारा जितनी भी अंतिम वस्तुएं और सेवाओं का उत्पादन किया जाता है उनके बाजार मूल्य को, उसके बाजार मूल्य का, बाजार मूल्य का योग ही हमारा क्या, क्या कहलाता है, जीडीपी मार्केट प्राइस। इसमें डेप्रिसिएशन है वो शामिल होता है, इसमें डेप्रिसिएशन वो शामिल होते हैं, यानी इसमें अलग से घटाया नहीं होता। जबकि जीडीपी फैक्टर कॉस्ट क्या होता है कि एक लेखा वर्ष में एक देश की घरेलू सीमा में जो निवल मूल्य वृद्धि होती है, जो नेट मूल्य वृद्धि होती है, उसके योग को कारक लागत पर सकल घरेलू उत्पाद है वो कहा जाता है। तो ये ग्रोस है, तो ग्रोस का मतलब है कि इसमें जो डेप्रिसिएशन है वो इसमें शामिल है। तो ये हो गया हमारे बाजार कीमत पर सकल घरेलू उत्पाद और कारक लागत पर सकल घरेलू उत्पाद की परिभाषा। फोर्टीन का है चार नंबर में न्यून और अधिक मांग में अंतर बताइए। तो न्यून मांग क्या होती है? न्यून मांग वह स्थिति है जिसमें पूर्ण रोजगार के लिए, पूर्ण रोजगार के लिए आवश्यक एडी यानी पूर्ण रोजगार के लिए जितनी एग्रीगेट डिमांड की आवश्यकता होती है उससे कम रह जाए, वास्तविक जो मांग है इसे एडी से कम रह जाए तो उसे बोला जाता है न्यून मांग। और जबकि अधिमांग के क्या होता है कि एक अर्थव्यवस्था में पूर्ण रोजगार के स्तर पर जितनी एडी चाहिए उससे अधिक हो, यानी कुल वास्तविक जो एडी है वो अधिक हो जाए, वर्तमान रोजगार के स्तर के लिए जितनी चाहिए उससे ज़्यादा मांग हो तो वो कहलाता है हमारा अधिमांग। इसको हम ग्राफ से समझा सकते हैं। ये हो गया हमारा 45 डिग्री पर एएस कर्व, ये कि 45 डिग्री का कोण बनाता है। ये है हमारा ए डी एफ यानी कि फुल एम्प्लॉयमेंट के लिए हमें इतनी डिमांड चाहिए, परंतु वास्तविक जो मांग है वो इससे कम रह जाती है, तो इसे बोलेंगे ए डी you under. तो ये जो गैप है, ये बिंदु ए से बिंदु बी तक का जो गैप है यही हमारा कहलाएगा न्यून मांग। इसी तरह हम अधिमांग की बात को करते हैं। ये हो गया हमारा ए एस जो कि 45 डिग्री का कोण बनाता है। पूर्ण रोजगार के स्तर पर जो हमारा ए एस है वो ऊपर की ओर हो जाता है, क्योंकि इससे ज़्यादा वस्तु और सेवाओं का उत्पादन है वो नहीं हो सकता। तो इस बिंदु पर ये हमारा बिंदु पूर्ण रोजगार का स्तर, तो ये हमारा ए डी एफ यानी फुल एम्प्लॉयमेंट के लिए हमें इतनी चाहिए, परंतु वास्तविक जो मांग है वो होती है हमारी ए डी ई यानी एक्सेस डिमांड। तो ये बिंदु ए से बिंदु बी तक का गैप, ये जो गैप है ये कहलाएगा हमारा अधि मांग। न्यून मांग से अर्थव्यवस्था में अवस्फीति अंतराल है वो आता है, जबकि अधि मांग से अर्थव्यवस्था में स्फीति आती है, स्फीतिक अंतराल उत्पन्न हो जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, राजकोषीय घाटा क्या होता है? इसकी दो महत्व बताइए। राजकोषीय घाटा क्या होता है? What is fiscal deficit? F D बराबर है टोटल एक्सपेंडिचर, इसमें हमारे कैपिटल एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर दोनों शामिल होते हैं। उसमें से हम क्या घटा देते हैं? Total revenue, total revenue except except borrowing या उधार, ये हो जाता है हमारा राजकोषीय घाटा। तो राजकोषीय घाटा क्या होता है? एक अर्थव्यवस्था की कुल प्राप्तियों में से कुल आगम को घटा दें और इसमें कुल आगम में क्या शामिल नहीं करना, ऋण को छोड़कर कुल आगम को घटा दें तो वो हमारा होता है राजकोषीय घाटा। ये राजकोषीय घाटा है सरकार द्वारा लिए गए ऋण तथा अन्य दायित्वों के बराबर होता है। ऋण जमा अन्य दायित्वों के बराबर होता है हमारा राजकोषीय घाटा। इसके महत्व क्या है?
ये अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति है वो उत्पन्न करता है। दूसरा, ये विदेशी अर्थव्यवस्था पर निर्भरता को प्रकट करता है, यानी राजकोषीय घाटा बढ़ेगा तो विदेशों पर निर्भरता है वो बढ़ेगी। राजकोषीय घाटा से भावी पीढ़ी पर भावी पीढ़ी पर वित्तीय भार है वो भी पैदा होता है और घाटे के फलस्वरूप, इस राजकोषीय घाटे के फलस्वरूप ऋणों में और ज़्यादा वृद्धि होती है। व्यापार शेष और भुगतान शेष में क्या क्या अंतर है? व्यापार शेष यानी कि बैलेंस ऑफ ट्रेड और भुगतान शेष balance of payment, balance BOT और बीओपी। तो व्यापार शेष एक संकुचित विचारधारा है, जबकि भुगतान शेष एक विस्तृत विचारधारा है। व्यापार शेष में हम केवल दृश्य मदों के आयात निर्यात को शामिल करते हैं, यानी केवल वस्तुओं को शामिल करते हैं, जबकि भुगतान इस भुगतान शेष में हम दृश्य प्लस अदृश्य यानी वस्तुओं के साथ साथ सेवाओं के आयात निर्यात को भी शामिल करते हैं। व्यापार शेष है वो नकारात्मक भी हो सकता है और धनात्मक भी हो सकता है, जबकि जो भुगतान शेष है हमेशा धनात्मक कह लो या संतुलित अवस्था में होता है। इस व्यापार शेष के घाटे को हम भुगतान शेष के घाटे से समायोजित कर सकते हैं, जब जबकि भुगतान शेष के घाटे को व्यापार शेष के घाटे से समायोजित नहीं कर सकते। एक सरकार के लिए व्यापार शेष है वो महत्वपूर्ण नहीं है, जबकि भुगतान शेष है काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। तो ये इसमें हम ये तीन चार अंतर हैं वो आसानी से लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। अब हमारे यहाँ से हमारे छः छः नंबर के प्रश्न शुरू हो गए। मांग का नियम क्या है? रेखा चित्र और तालिका द्वारा प्रकट करो। मांग का नियम क्या है? अन्य बातें समान रहने पर किसी वस्तु की कीमत बढ़ने से उसकी मांग है वो कम हो जाती है और कीमत घटने से उसकी मांग बढ़ जाती है। यही हमारा मांग का नियम है। रेखा चित्र और तालिका से प्रकट करें तो इसको हम कीमत पाँच से बढ़कर दस हो जाती है तो उसकी मा, मात्रा है बीस से घटकर दस हो जाती है। अब इसका हम ग्राफ बना के इसको आसानी से कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा जैसे पाँच, दस, पंद्रह, बीस, इसी तरह पाँच, दस, पंद्रह और बीस। इस ओ एक्स पर हम मात्रा दिखाएंगे, जबकि ओ वाई पर हम कीमत दिखाएंगे। पाँच कीमत पर बीस, तो पाँच कीमत पर बीस, तो ये हो गया हमारा पाँच कीमत पर बीस।
एक बिंदु हो गया हमारा ये। और कीमत के बढ़कर दस होने पर मांग दस हो जाती है, कीमत के बढ़कर दस होने पर ये दस हो जाती है। ये हो गया हमारा दूसरा बिंदु। इन दोनों बिंदुओं को मिलाने से हमारा क्या आ जाता है, मांग वक्र। तो इसको हम थोड़ा और विस्तार से लिख सकते हैं। भाई रेखा चित्र में हमने ओ एक्स पर मात्रा को दर्शाया है, ओ वाई अक्ष पर हमने कीमत को दर्शाया है। कीमत के पाँच होने पर कुल मात्रा बीस तथा कीमत के बढ़कर पाँच हो जाने पर मांग है वो घटकर दस इकाइयाँ हो जाती है। तो इससे हमारा मांग वक्र डी डी प्रकट हो जाता है। यही हमारा मांग का नियम है। आसान है। आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय बैंक और व्यापारिक बैंक में केंद्रीय बैंक क्या है, व्यापारिक बैंक और केंद्रीय बैंक में अंतर बताइए। तो केंद्रीय बैंक क्या होता है? केंद्रीय बैंक किसी देश का सर्वोच्च बैंक होता है जो पूरी आर्थिक प्रणाली तथा सभी बैंकों पर नियंत्रण रखता है। व्यापारिक बैंक और केंद्रीय बैंक में अंतर बताइए। केंद्रीय केंद्रीय बैंक है वो सरकार का बैंक होता है, जबकि जो व्यापारिक बैंक है वो आम जनता के लिए काम करता है। केंद्रीय बैंक को नोट छापने का अधिकार होता है, जबकि व्यापारिक बैंक को नोट छापने का अधिकार नहीं होता। केंद्रीय बैंक है वो जनता से सीधा जुड़ा नहीं होता, जबकि व्यापारिक बैंक सीधा जनता से जुड़ा होता है। इस तरीके से हम इसमें ये अंतर है वो लिख सकते हैं। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार से आपका क्या अभिप्राय, इसकी विशेषता लिखिए। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की वह स्थिति है जिसमें अनेक क्रेता तथा अनेक विक्रेता पाए जाते हैं तथा सभी विक्रेता समरूप कीमत बेचते हैं और फर्म है कीमत स्वीकारक होती है। कुछ एक विशेषता है तो इसकी हमारी इसी परिभाषा में आ जाएगी। तो पहला हो गया जैसे अनेक क्रेता और अनेक विक्रेता। दूसरा होता है इस बाजार में समरूप वस्तुएं होती हैं। इस बाजार में फर्म है कीमत स्वीकारक होती है, उसे उद्योग द्वारा निर्धारित कीमत पर ही अपना माल है वो बेचना होता है। इसको और इसमें हम लिख सकते हैं इस व्यापार में विक्रय लागत है वो नहीं होती। इस व्यापार की मान्यता होती है कि उपभोक्ता को बाजार का पूर्ण ज्ञान होता है। और सबसे मेन चीज़ इस बाजार में जो प्राइस होता है वही हमारा ए आर होता है, वही हमारा एम आर हो गया। आगे इसके अथवा में एकाधिकार बाजार क्या है, इसकी विशेषता बताइए। एकाधिकार, what is monopolistic market. एकाधिकार नाम से स्पष्ट है, वह बाजार जिसमें केवल एक ही विक्रेता होता है, एक केवल एक विक्रेता होता है, वो कहलाता हमारा एकाधिकार बाजार। इसकी विशेषता है इसमें केवल एक विक्रेता होता था कि अनेक क्रेता होते हैं। दूसरा, इसमें कीमत विभेद पाया जाता है, यानी जो विक्रेता है अलग-अलग उपभोक्ताओं को अलग-अलग कीमत है वसूल कर सकता है। इस बाजार में जो फर्म है वही उद्योग होती है। इस बाजार में विक्रय लागतों का अभाव पाया जाता है क्योंकि एकाधिकार है तो उसे कोई विज्ञापन वगैरह नहीं करना पड़ता और इसका जो ए आर जो एम आर कर्व है वो नीचे की तरफ झुके होते हैं। ये हो गया हमारा ए आर, ये हो गया हमारा M R. Question number 19, राष्ट्रीय आय में शामिल न की जाने वाली मदों के बारे में बताइए। पिछले सेट में भी आ चुका है, फिर भी हम थोड़ा सी चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला है इसमें हस्तांतरण आय को शामिल नहीं किया किया जाता। हस्तांतरण आय जैसे वृद्धावस्था पेंशन है, वजीफा, इनको शामिल नहीं किया जा सकता। दूसरा है गैर कानूनी आय को शामिल नहीं किया किया जा सकता। तीसरा है अचानक होने वाली आय जैसे लॉटरी इत्यादि को शामिल नहीं करते। चौथा पुरानी वस्तुओं के क्रय विक्रय से प्राप्त आय को भी शामिल नहीं करते। इसके अलावा जो वित्तीय संपत्तियां होती हैं, शेयर बॉन्ड, इनके विक्रय से प्राप्त आय को भी इसमें शामिल नहीं करते। तो ये कुछ एक हमारे इसके मदे हैं जिनको हम राष्ट्रीय में शामिल नहीं करते। एंड लास्ट, इसके अथवा में last question for the set, राष्ट्रीय आय को मापने की आय विधि का वर्णन करें। तो जैसा हम बार बार बता चुके हैं, हमारी तीन विधियों में से एक विधियां वो पेपर में अवश्य आती हैं। तो राष्ट्रीय आय राष्ट्रीय आय को मापने की आय विधि वह विधि होती है जिसका सूत्र है वो हम निम्न प्रकार से लिखते हैं। इसमें सबसे पहला होता है C O E, compensation of employee, कर्मचारियों का पारिश्रमिक, प्लस होता है हमारा ऑपरेटिंग सरप्लस, परिचालन अधिशेष, प्लस होता है हमारा मिक्स्ड इनकम, मिश्रित आय। इनसे हमें प्राप्त हो जाती है N D P factor cost. इसमें यदि हम एनफिया net factor income from abroad जोड़ दे तो हमें प्राप्त हो जाती है N N P factor cost, यानी कि नेशनल इनकम। इसके बाद ही इसमें इस आय विधि से संबंधित हम सावधानियों को लिख लिख सकते हैं, जिससे हमारा छः नंबर का ही हो जाएगा। ये जो हमारी सावधानियाँ, कुछ एक सावधानियाँ हमारी सारी विधियों में कॉमन है, जैसा ये हमने ऊपर लिखवा, तो हम ये सारे पॉइंट इसमें लिख सकते हैं ताकि हमारा छः नंबर का क्वेश्चन है वो कवर हो जाए। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा हरियाणा बोर्ड कक्षा बारह अर्थशास्त्र फाइनल एग्जाम के सेट सी का सॉल्यूशन। आशा है आपको ये आसानी से समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि आपकी कोई शंका है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Economics online class YouTube channel से जुड़े रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।